नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कोविड 19 की वजह से वीज़ा प्रोसेसेस पूरे दुनिया भर में अफेक्ट हुए हैं और डिलेस भी काफ़ी ज़्यादा हो रहे हैं। और जब ये फैमिली रीयूनिफिकेशन की बात आती है तो डिले भाई ज़्यादा ही माने बहुत ज़्यादा पेन करता है, क्योंकि कोविड के टाइम में जब चीज़ें बंद हो, हर तरफ लॉकडाउन हो, लोनलीनेस ज़्यादा हो, तो आपको अपने अपनों का सपोर्ट अपने घर में होना चाहिए। तो ऐसे बहुत सारे केसेस हैं जहाँ पर काफ़ी महीनों से फैमिली रीयूनियन के लिए लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा लोग फ्रस्ट्रेट और एग्जॉस्ट हो चुके हैं। एक अभी मैं आपको एक मैसेज दिखा रहा हूँ जिसमें एक लड़की ने ये ट्विटर पे पोस्ट किया है, जिसमें उन्होंने हमारे honourable prime minister mister Justin Trudeau और हमारे honourable immigration minister mister Sean Fraser को टैग किया है। उसने कहा है कि सात महीने हो गए हैं, मैं अपने पति से दूर हूँ, हर दिन एक नाइटमेयर है और बहुत मुश्किल है सर्वाइव करने के लिए। मैं डिप्रेशन, एंग्जाइटी के थ्रू जा रहा हूँ जा रहा हूँ और मुझे सुसाइडल थॉट्स भी आ रहे हों क्योंकि मेरे पेशेंस की सीमा हो गई है और मैं इसको और ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो इनका दर्द तो भाई बिल्कुल समझ में आता है। ऐसे समय में अगर आप अपनी फैमिली से दूर हैं तो दर्द रहता है, लेकिन आप याद कीजिए तो कुछ दिन पहले ही हमारे प्राइम मिनिस्टर ने मैंडेट लेटर इशू किया है हमारे इमिग्रेशन मिनिस्टर को, जिसमें कि उन्होंने प्रायोरिटीज़ डिफाइन की है। तो कहने का मतलब ये है कि अच्छे दिन आएंगे, आ रहे हैं, घबराने की बात नहीं है। हम सब समझते हैं कि आपके ऊपर क्या बीती है और आपने जो समय खो दिया है वो भी कभी वापस आने वाला नहीं है। जितना आपका एक्सटेंड किया गया है ये ड्यूरेशन, उतना टाइम तो कोई भी दुनिया में कोई भी ताकत आपको वापस नहीं दे दे सकती। उसमें डेफिनेटली आपने आपने बहुत पेन सहा होगा, हम सब मानते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने आप को एक्सट्रीम स्टेप की तरफ ले जाए जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अच्छे समय आने वाला है। आप थोड़ा पेशेंस और रखिए, आपने बहुत पेशेंस रखा है, आपकी फ़ाइल ज़रूर होगी। भगवान पे भरोसा रखिए, आप अपने और प्रार्थना कीजिए और और मतलब जो भी आ, आ, आप अपने एंड से कर सकते हो। आप अपने एंड से क्या कर सकते हो, जी सी एम एस कर सकते हो, ये मेरा बस पर्सनल सजेशन है। जी सी एम एस देख सकते हो, M local member of parliament से कांटेक्ट कर सकते हो, तो वो सब आप कर सकते हैं। लेकिन कुछ भी एक्सट्रीम मत कीजिए, क्योंकि ज़िंदगी बहुत इंपॉर्टेंट है और कभी ऐसे एक्सट्रीम स्टेप्स की दिमाग में ख्याल भी मत लाइए। ख्याल भी ना लाने का एक बहुत बड़ा कारण है, क्योंकि मुझे नहीं पता आप कैसे रहते हो, आप कि, किन के साथ रहते हो, लेकिन अगर आप अकेले रहते हो, ऐसे में ऐसे ख्याल आपके मन में आते हैं दूर से ही, लेकिन उनका इम्पैक्ट पड़ सकता है। लोनलीनेस में आदमी से कुछ एक्सट्रीम स्टेप्स उठ जाते हैं, कुछ गलतियां हो जाती हैं। तो आप ऐसी कोई गलती ना करें जिसको बाद में आप पछताएं, क्योंकि ज़िंदगी बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये लाइफ बहुत प्रीशियस है और आप इसको प्रीशियस ट्रीट करें और ऐसी कोई गलती ना करें। यही मैं इस वीडियो में आ, आपको और बाकी सारे लोग जो आ, इस frustration से गुजर रहे हैं उनको कहना चाहूँगा। धन्यवाद।